अब हम बात करेंगे मीन राशी के लोग प्यार में कैसे होते हैं और मीन राशी के लोग दिखने में सुन्दर होते हैं अपनी जड़ों से दूर नहीं जाते और काफी हद तक जो है एडजस करने की कोशिश करते हैं जहां पर यह आपको रेंबू दिख रहा है यहाँ पर जो है हम राशी चेंज करेंगे और आपको बताएंगे कि बाकी राशीयों के साथ मैं आपका किस प्रकार से संबंद रहने वाला है किस प्रकार से जो है आप उनके साथ में जैल करेंगे या आपका हिसाब किताब बनेगा या नहीं बनेगा वो हम आपको बताएंग तो शुरू करेंगे और पता नहीं कौन सी फोर्स है जो मीन राशी वालों को मेश राशी वालों की तरफ ले करके जाती है आपको इनकी तरफ ले करके जाती है और कभी भी एक दूसरे को समझते नहीं है लेकिन फिर भी खिच्चे चले जाते हैं और पूरी जन्दी जो है एक दूसरे को समझते हुए भी निकाल देते हैं ऐसे जो है ये शुरू होता है नेक्स्ट है हमारे पास मैं आपके लिए टॉरस बरिशव राशी वाले वही यहाँ पर जो है वीनस और नेप्चुन दोनों मिलते हैं यहाँ पर इस कपल में दोनों ही बहुत ही सुन्दर जो है वो चीज़े बनाते हैं और एक तरीचे से हैपी और लविंग जो है रिलेशनशिफ यहाँ पर गारंटीड है दोनों एक दूसरे से जो है बिलकुल मतलब प्यार करेंगे काफी इसमें कोई भी यहाँ पर कोई सम्मध विच्छेद की कोई संभावना लगती तो नहीं है नेक्स्ट है हमारे पास में लेकिन टॉरस राशी वालों का व्रिशव राशी वालों का आपको ख्याल रखना पड़ेगा उनको खाना और उनका मोबाइल और उनको अन अबस्टेक्टेड जो है उनका एंटरेटेंडमेंट उनको मिलता रहना चाहिए बस next है हमारे पास मिथन राशी वाले मिथन राशी वाले यहाँ पर यह थोड़ा सा एक अलग तरह की compatibility है यहाँ पर यह creative union है creative है यह काफी जो है यह संगम और यहाँ पर बड़ी अच्छी दोस्ती भी होगी और एक deep romantic connection यहाँ पर बनने की उम्मीद है आपकी जो है इनके साथ में मिथन राशी वालो से लेकिन मिथन राशी वालो का एक और सभाव है जिससे आपको थोड़ा सा तुचार होना पड़ सकता है वो है gossiping और drama का तो अगर आप उसके साथ में put up कर पाए तो बहुत ही बड़ी है next है हमारे पास cancer करकराशी वालों के साथ में ये भी जो है एक तरीके से बहुत ज़्यादा deep connection यहाँ पर बनेगा और ये इतना deep बनेगा कि करकराशी वाले आपकी जीवन में जो space है उसको खतम कर देते हैं और इतना ज़्यादा suffocating type का ये love होने लगेगा और धी में धी में क्या होगा कि थोड़ा सा यहाँ पर आदमी फिर outside interests भी आदमी के होने लगते हैं इस तरह के relationship में तो थोड़ा सा ख्याल यहाँ पर रखना पड़ेगा एक दूसरे को space पूरा पूरा दिया जाए next है हमारे पास में यहाँ पर आपके लिए वो हैं लियो सिंग राशी वाले सिंग राशी वाले काफी अलग तरह की personality हैं लेकिन दोनों dreamers हैं और दोनों जो हैं hopelessly romantic हैं काफी romantic हैं दोनों दोनों एक दूसरे की तरफ आएंगे लेकिन जो है सिंग राशी वाले बहुत ज़्यादा ambitious है और वो आपको अपनी ट्रॉफी की तरह से मानते हैं एक बहुत ही शांदार कपल बनने की यहाँ पर अमीद जरू की जा सकती है next है हमारे पास में आपके लिए बढ़को कन्या राशी वाले कन्या राशी वाले भाईया यह opposite है पूरी तरीके से लेकिन दोनों के लिए अच्छा है यह sign यह दोनों अलग-अलग तरह की personality है और दो जो है दो half मिलकर के पूरा एक अंक बनाते हैं यहाँ पर इस तरह से relationship बढ़िया चलेगा लेकिन दोनों ही जो है ड्रामा लविंग है थोड़े से आपको कन्या राशी वाले अदास मिलेंगे और थोड़े से उनको लगेगा उनको दिल में इभावना रहेगी कि सैद आप उनको एक दिन छोड़ करके ना चले जाएं तो इसलिए आपको बड़े पर्सनलिटी है और यहां तक अगर हम देखें तो दोनों जो है साइन जो है तुला और मीन दोनों जो है खाफी जेटल है और दोनों को शांती चाहिए और दोनों बड़े शोर सरावा पसंद नहीं करते और दोनों जो है रोमेंटिक में पूरी-पूरी कोशिश करते हैं जिन्दिगी में. Next है हमारे पास में आपके लिए तुला राशी वाले. तुला राशी, सुरी, तुला के बाद व्रश्चिक, व्रश्चिक राशी वाले. ये सबसे जो है romantic relationship में माना जाएगा. जिसमें जो है, सब कुछ साथ में आ रहा है आपके साथ में. Emotion, passion, romance, और भी कई तरह की विधाएं यहाँ पर साथ में मिलेंगें. लेकिन थोड़ा सा एक दूसरे को space देना पड़े रहा है. यहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है, एकदम से इस्तीनी relationship शुरू होगा यह. Next है हमारे फास में, धनू राशी के लोगों. धनू राशी के लोगों को देख करके, जब आपके साथ कोई देखता है, तो यह लगता है, कि यह पेर थोड़ा अलग है. मिलाए उनको होना नहीं चीए था, साथ में एक सुंदर है, एक थोड़ा सा कम सुंदर है, या एक बहुत ज़्यादा ambitious है, और एक बिलकुल जो है, बिलकुल भी ambitious नहीं है, और बिलकुल भी जो है, धनू राशी और मीन राशी वाले, दोनों को ही जो है, वो अलग अलग दिशाओं में घुमते हैं, और दोनों को ही कुछ ना कुछ चाहिए, और दोनों जो है एक दूसरे में डूढ़ने की कोशिश करते हैं, और यहीं एक experience है जो पूरी जिन्दिगी बर रहेगा, नेक्स्त है हमारे पास Capricorn, मकर राशी वाले, मकर राशी वाले जो है काफी practical discipline होंगे बिलकुल life में, और वो हर काम करीने से करते हैं, हर काम वो बिलकुल एक style से करते हैं और तरीके से करते हैं, बहुत ही gentle होंगे आपके साथ में और आपको security और आपको strength दोनों आकर करके वो देंगे आपको relationship में, यह भी एक अलग तरह का match है, जो कि वाकई में काम करेगा और हो सकता है, आपके लिए बड़ी हभी रहे रहेगा, next है हमारे पास में कुम्बराशी के लोग, कुम्बराशी के लोग वहिया, आपकी जिन्दिगी में बहुत ही care लेकर के आएंगे, बहुत आपकी चिंता करते हैं, बहुत care करेंगे, और एक तरह से यहाँ पर philosophical जो है एक लव जो है वो शुरू होगा यहाँ पर, और आपका त्यान रखते रखते कब आपसे प्यार हो गया कुम्बराशी को उनको पता भी नहीं लगेगा, ठीक है, बड़े हैं इंसान हैं और लेकिन उनके पास में वक्त की कमी होती है, हमेशा, उनका सरकल बड़ा होता है, बस आपको इससे थोड़ा सा संतोश करना पड़ेगा, लास्ट है हमारे पास मीन मीन राशी वाले, दो बहुत ही इमोशनल और बहुत ही सिंस्टिव लोग विलेंगे आपस में, तो वहाँ पर प्यार तो होना ही था, और एक तरह से रोमांस यहाँ पर बिलकुल मान के चल लीजिए, पूरी जिंदिगी बर रहेगा यह, और दोनों यह दूसरे को बड़े अच्छे डंग से समझते हैं, तो यह तो हुआ वही आपके लिए और अब हम आपको बताते हैं कि सबसे बढ़िया कौन से लोग हैं, जिनके साथ में आपका रिलेशनशिप चलने की उमीद हैं, एक तो यह तो यह तुला राशी वाले और एक जो है यह आपकी खुद की राशी के लोगों और मकर राशी वालों के साथ भी बढ़िया है, और आपका सिंग राशी वालों के साथ भी अच्छा है, और यह जो environment में होना चाहते हो जहां लोग आपको सरा हैं लोग आपको जो है अडमायर करें लोग आपको लाइक करें और कोई आपका criticism नहीं करें और especially बहुत ही ज़्यादा secure environment आप चाहते हैं अपने लिए तो ये relationships आपको देंगे उमीद है अपना ख्याल रखें और हमारा चैनल आप जरूर सब्सक्राइब कर लें thank you thank you very much indeed and God bless you